Hello everyone, स्वागत है आप लोगों का मेरी YouTube चैनल LWD Job में काफी अच्छी वेकेंसी की बात करने वाले हैं, जहां पर कोई भी graduate pass candidate आविधन कर सकते हैं, Central Government की वेकेंसी आई है, permanent job रहेगी 17,727 वेकेंसी जो है आपकी जारी की गई है, यह काफी जो है अच्छा चांस रहेगा जो भी graduate pass candidate आविधन करने के इच्छोक रहेंगे, detail में जानकरी आप लोगों को इस वीडियो में दी जाएगी, कैसे जो है आविधन करना है, आविधन सुल्क भी ज्यादा नहीं है, मात्र 100 रुपीज है और जिसमें SC, ST, PWD और woman candidate के लिए कोई भी फीज नहीं रखी गई है, ठीक ह तो चलिए देख लेते हैं, सबसे पहले जो है, PDF फाइल काफी बड़ी है, कुछ जो important जो की आप लोगों के application form फिल करने से पहले आपको जानकरी होनी चाहिए, वो मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाली हूँ, ठीक है, दुबारा से बता देती हूँ, permanent central government की job र हैं, there are approximately 1727 vacancies, 1727 की लगभग जो है, vacancies जारी की गई है, और इन में जो है, group B, C, इनकी vacancy है, group A की vacancy नहीं है, तो higher qualification जो है, नहीं मांगी गई है, और कुछ एकाद post ऐसी है, जहां पर qualification graduation से अधिक है, उनकी हम बात नहीं करेंगे, इस वीडियो में हम बात करेंगे, केवल graduate pass candidate जहां आवेदन कर पाएंगे, तो चलिए देख लेते हैं, starting date क्या रहेगी, application form apply करने की last date क्या है, वो सारी चीज़े समझेंगे, 109 pages की ये PDF file है, detail of post की अधि हम बात करें, तो pay level 7, 44,900 basic pay से लेकर 1,42,000 तक यहां पर salary रहेगी, group B की post है, उसके बाद pay level 6 के according, ये भी group B की post है, 35,000 से अधिक basic पे ही रहेगी, यानि ये आपकी salary 60,000, 65,000 से अधिक आपकी बनेगी, pay level 5 के according, group C की post रहेगी, next जो है, group C की अंतरगत ही, pay level 4 के according, यहां पर आपकी salary रखी गई है, ठीक है, vacancy जारी की गई है, SSC की तरफ से, भारत सरकार कार्मिक लोक शिकायत, तथा pension मंत्राले, करमचारी चयन आयोग, तो यहां देखें, notice में, combined graduate level examination 2024, यानि कि graduate pass candidate बिल्कुल आविदन कर सकते हैं, जो last year, जिनका graduation चल रहा है, और आपके result आने से पहले आपकी graduation complete हो जाती है, आपके हाथ में mark sheet आ जाती है, तो वो candidate भी जो है आविदन कर सकते हैं, ठीक है, तो मुझे लगता है कि जादा charges भी नहीं है, मात्र 100 रुपे ही है, जनल कैटिगरी के, तो आविदन करने में कोई बुराई नहीं है, online application जो है, वो 24 जून से start हो चुके हैं, और 24 जुलाई 2024 तक रहेंगे, लास्ट डेट जो है, 24 जुलाई 2024, लास्ट डेट, online payment की 25 जुलाई है, अगर कोई mistake हो जाती है, application form में, तो 10 अगस्त से 11 अगस्त, दो डेट हैं, correction की, इसमें जो है, selection कैसे रहेगा, तो काफी अच्छी जो है, जॉब है, central government की permanent job है, salary भी आप देख रहे थे, की basic पे ही जो है, आप लोगों का 44,000, ग्रुप B के अंतरगत है, तो salary काफी अच्छी जाएगी, आगे चलके जो है, आपकी salary जो है, कम से कम 80,000, 1 lakh तक जो है आपकी जाने वाली है, tier 1 exam आपका September, October मन्त में होगा, और tier 2 exam, ये computer based examination रहेंगे, ये December में होगा, ठीक है, अब जो है, पोस्ट देख लेते हैं, ग्रुप B के अंतरगत, कौनसी पोस्ट है, age limit जो है, वो अधिक्तम 30 वर्स है, IUCMA में छूट बिलकुल आप लोगों को दी ही जाएगी, जो भी आरक्षित वर्ग है, अभी कितना जो है दिया जाएगा, वो अभी देखेंगे, Assistance Action Officer Group B के अंतरगत, पोस्ट है, उसके बाद जो है, अलग-अलग डिपार्टमेंट है इसमें भी, Inspector of Income Tax, इनमें सभी में जो है, ग्रैजुइशन आपने किसी भी स्ट्रीम से किया है, आप लोग अप्लाइ कर सकते हैं, ठीक है, नेक्स्ट जो है, ग्रुप B के अंतरगत ही, और भी जो है, पोस्ट है, जिसमें भी आप अप्लाइ करने के इच्चोक रहेंगे, वो आप यहाँ देख लेंगे, ओडिटर, ग्रुप C के अंतरगत और अकाउंट, ग्रुप C के अंतरगत है, इसमें अधिक्तम आईू सीमा जो है, 27 येर है, ठीक है, तो यह पोस्ट है, आईू सीमा में जो छूट है, वो कितनी दी जा रही है, तो भारत में आप किसी भी राज्ये के नागरिक हैं, आप लोग आविदन बिल्कुल कर पाएंगे, एज लिमिट जो है, यहाँ पर कैल्कुलेट होगी, एक अगस्त दो हजार, 24 को बेस रखें, ठीक है, तो इसमें जो है, आप यह देख लें, कि जिन कैंडिरेट का जन्म, 2 अगस्त 1997 से लेकर 1 अगस्त 2006, इसके बीच में हुआ है, इस तरीके से आप देख लें, ठीक है, कितनी चूट है, तो SCST को 5 साल की है, OBC को 3 साल की, PWVD Unreserved में 10 साल की है, OBC को 13 साल की है, SCST को 15 साल की है, एक सर्विसमें 3 साल की, ठीक है, जो भी वीडियोज, कैंडिरेट हैं, तो उनको 35 यर, यह है, सामान्य वर्ग की जो महला है, और SCST अगर हैं, तो 40 वर्ज, काफी बड़ी जो है, PDF फाइल है, अप्लाइ करने से पहले आप लोगों को अच्छे से जो है, पढ़ना रहेगा, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के लिए, जैसा कि मैंने आपको बताया, कि एनी ग्रेजूइट पास कैंडिडेट अप्लाइ कर सकते हैं, दो-तीन पोस्ट ऐसी है, जहाँ बैसलर डिग्री से अधिक जो है, आपकी होनी चाहिए, इनको आप अगर छोड़ दें, अल अधर पोस्ट, केवल बैसलर डिग्री, कितनी भी परसेंटेज आपकी रही है, इस नातक में बिल्कुल आप अप्लाइ कर पाएंगे, ठीक है, बाकी तीन पोस्ट यह ऐसी है, बैचलर से अधिक है आपका पास, तो इसमें अप्लाइ कर सकते हैं, ठीक है, कैसे अप्लाइ करना है, तो यह आप अच्छे से देख लेंगे, फिर अप्लाइ करेंगे, एप्लिकेशन फॉर्म स्टार्ट अल्रेडी हो चुके हैं, कोई भी फीस नहीं है, तो इंपोर्टेंट जो भी है, वो मैंने आप लोगों को बता दिया है, एग्जामिनेशन सेंटर जो है, वो क्या रखे जाएंगे, तो वो आप देख सकते हैं, अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग जो है, एप्लिकेशन फॉर्म में फिल कर लेंगे, एग्जामिनेशन जो है, आपके स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन भी जो है, यहाँ पर बताया है, कि टियर वन में आपके क्या पूछा जाएगा, जीके, जीएस, मैट से इंगलिस, टियर वन में, टियर टू जो है, इसमें आपके जो है, वो पेपर वन और पेपर टू, इस त तो सबसे पहले आप लोगों को पूरी पीडिया फाइल पढ़नी है, ओफिशिल वेब साइट पर आना है SSC की और इसमें जो है नोटिस बोर्ड में आप लोगों को जून 24, 2024 का, 24 जून 24, नोटिस ऑफ कम्बाइन ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन 2024, बिल्कुल फ्रे करनी है, इसको अच्छे से रीड आउट करना है, और जैसा इसमें बताया गया है, कैसे अप्लाए करेंगे, तो step by step जो है follow करना है, कोई mistake नहीं करनी है, क्योंकि अगर आप application form में mistake करते हैं, तो correction के लिए भी जो है fees ली जाती है, ठीक है, तो कोई गलती करनी ही नहीं है, तो यह vacancy रही, मुझे लगा आप लोगों को बिल्कुल बतानी चाहिए, जो भी graduate pass candidate है, और central government की vacancy जो है, permanent vacancy में जो है, बिल्कुल form apply करना चाहते हैं, तो यह detail में आप लोग पढ़िएगा, vacancy SSC की तरफ है, short service commission की तरफ से, मिलेंगे next video में, thank you.